हम अंजनी सुत बजरंग बली की कथा सुनाते हैं हम कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिने स्रीराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भंत्य हनुमार तुम् तो हो बढ़े बल्वार ये राम भक्त हनुमार तुम जो हूँ बड़ बलगार गौत मरे सीन शाप दिया था माता अंजनी को कहने लगे कि तुम कुमारी ही माता बन जाओ बोली अंजनीर इस वरिये मैं होने ना दूँगी अपने आपको एक गुफा में मैं बंद कर लूँगी किसी पुरुस को देखू ना मैं ये होगा कैसे जाएगा ये शाप तुम्हारा बिर था ही ऐसे अपने आपको एक गुफा में उसने बंद किया छोटा सा एक छित्र था बस जिसमें आए हवा हुआ है क्या फिर इससे आगे तुम्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कता सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमार तुम तो हो बड़ बल्यार ते राम भक्ति हनुमार तुम तो हो बड़ बल्यार मोहन रूप जो विशनो जी ने भोले को दिखलाया काम भेग फिर भोले जी को रूप देख चड़े आया काम भेग अब भोले जी से रोका ना जाए प्रम्हा जी ने फिर बत लाया उनको एक उपाए गुफा अंजना बैठी जिसको गवतमरिसी का स्राइ कान में उसके डालो बिंदू जाकर भोले आए काम भेग ये आपका तो यू व्यरत न जाएगा काउतमरिसी का साप भी भोले सच हो जाएगा गुफा द्वार पर जाकर भोले अलख जगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं तम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़े बर्वान हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़े बर्वान बोले जी की अलख जो अंजना के कान पड़ी बैठी धान लगा कर थी वो सुनकर हुई खड़ी बोली अंजना जो की मुझे को बाहर ना आना बंग कर ना है शाप्रसी का मैंने है ठाना कहने लग भोले हैं देवी हमें लगी है प्यां पानी पीने से पहले तुम्हें मंत्र देंगे खां अपने कान को इस छित्र के पास मिलाओ तुम्ह बिना तच्छिणा किसी का पानी ना पीते हैं हम कान में वो फिर अंजनी मा के वेग पढ़ाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिन्हें स्री राम गुलाते हैं तम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमात तुम तो हो बड़े बल्वात हे राम भक्ति हनुमात तुम तो हो बड़े बल्वात पोली अंजनी है जो की ये क्या है तुमने किया सच ही हो गया साप आज जो रिसिगाउ तम ने दिया कहने लगे कहें अलजनी इसको ना समझो साथ ऐसे वैसे ना जोगी हम खुद है भोले ना होगा जो ये बालक वो बड़ा पीर कहाएगा कौमार भी भंग तुम्हारा ना हो पाएगा राम भक्त इसे लोग कहेंगे और नाम हनुमा मत समझो ये श्राप है तुमको ये तो है वरदा भोले नात तो फिर कैलास पे लोटे ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हे स्रीराम बुलाते हैं तम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बल्यान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बल्यान अवन के जरिये कान से होकर ये हैं गर्ब में आये इसलिए तो बजरंगी है पवन पुत्र कहलाएं किंतु गर्ब में पड़ गई इनको बानर की छाया इसलिए तो बानर जैसा रूप इन्होंने बनाया पजपन से ही हुए है ये तो बड़े बीर बल्यान बोले जीने जैसा कहा था रखा नाम हनुमान देखके एक दिन आस्वान में लटक रहा वलला उड़कर पहुँच गए बजरंगी ऐसा किया कमान समझ के पल वो सुर्य देव को निगल ही जाते है पावन कथा सुनाते है वाई भरत समान जिने स्वी राम बुलाते हैं कम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त्य हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान हे राम भक्त्य हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान सुर्य देव को जो निगलातो हुआ घोर अंधिकार सारी ही स्रिष्टी में मच गई फिर तो हाहा का सारे देवी देव तभी तो होने लग व्याकुल हनुमत निगल गए सुरज को समझ के मीठा फल हो एक गत्रित वो हनुमान के पास में फिर आए बाहर निकालो सुर्य देव को रहे है समझाए जित्डी बालक की तरहाना मान रहे हनुमान क्रोध में भर कर इंडर देव ने वच्च लिया है ता बज्ज प्रहार से हनुमान मुर्छित हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बर्मान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बर्मान फिर तो पवन देव ता आये सुत का जानने हाई ये क्या किया है इंद्र देव वो हुए क्रोध सेला छोटे छोटे पालक पे कर दिया वज्र प्राहा मेरा भी अब क्रोध देख लो तुम और ये संसा इंद्र देव ने फिर तो दिखाया उनको अपना तो सब हुए व्याकुल पवन देव ने लिया बेग को रो सास भिलेना सब काफिर तो हो गया था दुसर वार प्रम्हा जी फिर पवन देव से बोले हाथ पसाओ हनुमान की वज्ड देह प्रम्हा जी बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई वरति समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त्य हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान हे राम भक्त्य हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान अवन देव ने ब्रम्हा जी की इन्तीली है मान वज्ड देह का ब्रम्हा जी ने दिया उन्हें वर्दान सूर्य देव हनुमान के मुख से फिर आए है बाहर हुआ उजाला सब देवों ने बोली जै जैकार खेलत खेलत फिर वो एक जंगल में आते हैं रिसी मूख के पुत्र देख उनको डर जाते हैं उचल कूद फिर उन्हें देख कर करने लगे हनुमान रिसी मूख से करी सिकायत फिर मेच्चों ने आए रिसी मूख के साप से वो बल अपन भुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बल्यों हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बल्यों किस किंधा परवत पर फिर तो हनुमान आए वानर राज सुक्रियूने से नामे लिया मिलाए राजा जसरत के घर जन में पुर्सों तमस्रीरा खुसी मनाए नगरी सारी हो रह मंगल का बोले बाल रूपी नर्सन राम के चाहते हैं इसलिए हनुमान को अपने पास बुलाते हैं बोले तुम बानर बन जाओ और मैं बनू मदारी बाल रूपी राम छबी दोनों देखेंगे प्यारी बन के मदारिया योध्या में वो खेल दिखाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान ते राम भलते हनुमार तुम दो हो बड़े बलवार चर्चा छिडी अयोध्या में एक आया अजब मदारी वानर का वो खेल दिखाए देखे नगरी सारी पुरसोतम स्री राम खेल को देखन चाहते है राजा दसरत फिर उनको महलों में बुलाते है भूले ने फिर बजरंगी संग ऐसा खेल दिखाया बोले राम ये वानर तो है मेरे मन को भाया ये वानर तो मैं रखूँगा बोले है स्री राम माने ना स्रीराम तो लेकिन रूठ ही जाते हैं पावन कत्ता सुनाते हैं बाई भरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं हम कत्ता सुनाते हैं हे राम भग्त्य हनुमार तुम तो हो बड़ बल्वार राजा तस रतने फिर तो है वानर कई मगाए माने ना स्री राम वही तो बानर लेना चाहे अपने मंत्री को राजाने खोजन है भेजा खोजत खोजत आये मंत्री परवत किस किंधा वानर राज सुक्रीवन आकर उनको सिस जुकाया बुला लिया हनुमान उनके संग में अयोध्य पठाया भक्त और भगवान का फिर तो ऐसा मिलन हुआ फिर बोले स्री राम हम ये लीला रहे दिखाओ अब तुम जाओ हनुमान हम बनबास को आते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई बरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान जोदाह वरस को सिरी राम जब आये हैं वनवान बलिवद करके सुग्रियू से फिर किये मित्र ताखा सीता मा की खोज में निकली सब वानर सेना लंका जाने के लिए हैं हनुमान को चुना सिरी राम की आग्या लेकर ऐसी भरी उडारी सौयो जन का सागर लांगा और लंकिनी मारी सीता माता को जाकर के किया है फिर पेडा बाग उजाणा और अच्छे का कर दिया काम तमाँ सोने की लंका को जला के राख बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त्य हनुमा तुम् दो हो बड़े बलवाँ बना किसे तू फिर कर दी है लंका नगर चढ़ाई डटे रहे स्री राम के संग में जब भी मुसीबत आई अपनी गदा से जाने कितने दानों मारे हैं स्री राम के बोल रहे मुख से जैकारे हैं लखन लाल और मेगनात में युद्ध हुआ भारी मेगनात ने जब लक्षमन को सत्ती थी मारी सुर्योद ऐसे पहले जाकर संजीवन लाएं भरत समान राम प्रभू ने भाई बत लाएं राम प्रभू तुमें कुछ हो करके गले लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान लंका विजय करलोट सभी जब योध्या आते हैं सिरी राम ने सबको ही उपहार भी बाटे हैं मोती की माला हिस्से में आपके आई हैं तोड़ी मोती माला ता तो तले चबाई हैं लंका पती विभीशन ने फिर कह दी ऐसी बाद तोड़ी मोती माला आकिर है बानर की जाद इतने कीमती मोती तुमने क्यों विखराए हैं क्या हिर दै में तेरे भी सी आराम समाए हैं फाड के सीना सी आराम का दरस कराते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने सी आराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भख्य हनुमान, तुम तो हो बड़ बल्यों वीरों के है वीर ये अपने महाबीर हनुमान, राम भख्त है बड़े निराले गुण और बलकी खा, स्री राम की आज्या कासद पालन है करते, भूत पेते और दुर्जन दुष्ट भिनाम से ही डरते, हे बजरंग बली रखना हम पे किरपा की छाया, डी अस पालन सुमर सारता तेरा ही गुन गाया, हंस राजरे लहन ने बनाया सोनोटिक चैनल, सुनेगा जो भी इस गाता को होंगे काम सफ़र। पोजी सुरेस से लाखों भक्त भिसीस जुकाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं, भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं, हम कथा सुनाते हैं, हे राम भक्ति हनुमान, तुम तो हूँ बड़ बर्वान।